हलो फ्रेंड्स प्रभा की फुलवारी में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम जिस पौधे की बात करने जा रहे हैं और जो पौधा सामने दिख रहा है उसका नाम है अजेलिया यह एक पर्मानेंट या पिरेनियल प्लांट है एक बार आप अपने गार्डिन में ले आए तो सालो साल यह बना रहेगा इसके फूल फरवरी से लेकर और मई तक आते हैं और मई के बाद जब ज्यादा गर्मी पढ़ने लगती है तब इसमें फूल आना बंद हो जाते हैं यह हीली एरिया का पौधा है पहाडों पर यह बहुतायत में मिलता है और वहां बिना किसी केर के यह पौधा बहुत अच्छा चलता है मैदानी भागों में हमलों के पास यह पौधा अभी जाडे में तो बहुत अच्छा फूल देता है पर गर्मी में मई जून में जब टेंपरेचर 40 के पार जाता है तो इसको कुछ बिसेश ध्यान रखकर बचा सकते हैं इसके फूल एक बार जब खिलते हैं तो लगभग दो सप्ता तक 13-14 दिन तक ऐसे ही यह प्लांट पर बने रहते हैं और देखिए यह कली भी है और सारे रंग बहुत खुल सूरत होते हैं ऐसे ही सेड में आते हैं सिंगल कलर में भी आते हैं और सेडेड भी आते हैं और सारे रंग एक से बढ़कर एक खुबसूरत होते हैं देखिए इसमें light orange और cream का combination है बहुत ही white बहुत ही खुबसूरत लग रहा है एक दूसरा छोटा पोधा भी मेरे पास है इसका pink और white का combination है देखिए ये भी बहुत ही सुन्दर रंग है तो इसके सारे रंग जितने भी आते हैं इसी तरह से बहुत ही खुबसूरत खुबसूरत रंग आते हैं और पतियां इसकी बिल्कुल छोटी छोटी होती है छोटी और इस तरह से जादा पतियां नहीं होती है और इसका steam पतला है पर उड़ी होता है soft नहीं होता है इस तरह से hard होता है इसके फूल जब भी आते हैं तो ऐसे पुराने ब्रांच पर आते हैं देखिए जो भी इसके फूल आये हुए हैं वो ऐसे पुराने ब्रांच पुरानी पतियों पर आये हुए हैं इस तरह से और जो भी इसके नए ब्रांच आ रहे हैं जैसे ये ब्रांच अभी पतियां बिल्कुल नहीं हैं, तो इस पर अभी फूल नहीं आएंगे, जब ये ब्रांच थोड़ा पुराना होगा, थोड़ा तना इसका ठीक होगा, तब ही उस पर फूल आएंगे, और लगभग सब के टिप पर आते हैं फूल इस तरह से, देखिए सब के टिक पर आते हैं, इसके केर की बात करें दोस्तों, तो सबसे पहले पॉट की बात करते हैं, इसका पॉट ये आठ हिंच का मैंने लिया है, और देखिए मिट्टी का पॉट है, मिट्टी का पॉट सबसे अच्छा होता है, अगर आपके पास मिट्टी का पॉट नहीं है, जामिक पॉट में लगाएं लेकिन अगर आपके पास अभिले बुल है तो सबसे पहला जो पसंद है वो मिट्टी का पॉट ही रहता है इसकी जड़े बहुत गहरी नहीं जाती है तो ये साथ इंच आठ इंच का पॉट इसके लिए बहुत अच्छा रहता है और मिट्टी की बात करें दोस्तों तो मैंने बराबर बराबर मात्रा में मिट्टी, बालू और वर्मी कमपोस्ट तीनों बराबर बराबर मात्रा में लिया है और उसमें थोड़ा सा ये धान की भूसी मैंने मिला दी है और दो मुठी नीम की खली मैंने मिला दी है और इसमें ये पोधा बहुत अच्छी तरह इस मिट्टी में चलेगा दोस्तों ये एजेलिया के प्लांट की मिट्टी में बहुत सौगी नहीं होना चाहिए बहुत ज़्यादा पानी आप नहीं डाले हाँ इसमें मौैस्चर बना रहना चाहिए बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं हो मिटी पर बहुत ज़्यादा पानी अगर आपकी मिटी गिली है तो आप दुसरे दिन पानी नहीं दें हलका सा मुएस्चर बस बना रहना चाहिए और धूप की बात करें दोस्तों तो इसको पूरे दिन का धूप नहीं चाहिए इस पौधे को अब ही तो पूरे दिन का धूप बरदास्त कर भी ले पर कुछ दिनों के बाद लगभग 15 दिनों के बाद आप इसको ऐसे जगह पे रखें जहां लगभग 3 घंटे की धूप इस पौधे को मिल जाए और बाकी समय सेड मिले तब ही इसके फूप लंबे समय तक इसके पौधे पर टीके रहते हैं नहीं तो अगर आपने धूप बढ़ने पर भी कड़ी होने पर भी धूप में पूरे दिन रखा तो इसके फूप बहुत जल्दी मुर्जाने लगते हैं तो इस पर इस तरह से लगातार फूल पाने के लिए आप तीन से चार घंटे की इसे धूप दे और बाकी समय इसको सेड में रखे तो दोस्तो इस तरह से हम लोग इस खुबसूरत पौधे को सालों भर अपने पास बचा कर रख सकते हैं और अभी से लेकर मई तक इसी तरह खुबसूरत फूल पा सकते हैं तो ये थी इसके केर की बाते और मिलते हैं दोस्तो एक नए प्लांट के साथ और अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक जरूर करें कॉमेंट करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सबस्क्राइब करें दोस्तो बाई फ्रेंड्स